दोस्तो अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि इंडियन रेलवेज में ब्रॉड गेज पे चलने वाली सबसे फास्टेस ट्रेन कौन सी है तो इसका उत्तर बहुत लोग जानते होंगे और सबसे पहला नाम गतिमान एक्सप्रस का ही आएगा जो करीब 160 किलोमेटर पर आवर के स्पीड में चलती है कुछ दूरी तक ही सही पर यही इसकी टॉप स्पीड है पर अगर बात करें मीटर गेज ट्रेन की तो क्या आपको पता है कि भारती रेलवे की सबसे फास्टेस मीटर गेज ट्रेन कौन सी थी वैसे तो किसी एक ट्रेन का नाम नहीं दे सकते पर कुछ ऐसी ट्रेन्स थी मीटर गेज की जो बाकी की मीटर गेज ट्रेन्स के मुकाबले बहुत फास थी एक्जाम्बल के तौर पर लोग कहते हैं कि पिंग सिटी एक्स्प्रेस जो जैपूर से डेली के भी चलती थी उसकी टॉप स्पीड करीब 110 किलोमेटर परावर की होती थी और उस वक्त उस रूट पे इस ट्रेन का बहुत बढ़ा नाम था इसके साथ ही आश्रम एक्सप्रेस जो जब मीटर गेज पे चला करती थी उसकी टॉप स्पीड करीब 105 किलोमेटर परावर से भी अधिक होती थी और सोचने वाली बात ये है कि आज जब ये ट्रेन ब्रॉट गेज पे चलती है तो इसकी मैक्स परमिसिबल स्पीड 110 किलोमेटर परावर पे ही रेस्टिक की गई है सदन इंडिया में मीटर गेज का एक अलगी दबदबा रहा है और जब भी सदन इंडिया के किसी फास्ट मीटर गेज ट्रेन की बात होगी तो वैगई एक्सप्रेस का नाम उस लिस्ट में जरूर से होगा ये भी ट्रेन मीटर गेज ट्रेक्स पर करीब 100 किलोमेटर परावर से भी अधिक स्पीड में चला करती थी sources के मताबिक meter gauge trains को 135 km per hour के speed में भी test किया गया है पर आम तोर पर speed में किसी भी meter gauge trains को चलने की अनुमति नहीं थी कुछ section पर speed और traction को बढ़ाने के लिए दो वाइडियम 4 locomotives को जोड कर याने की double headed meter gauge trains भी चलाई गई है अगर बात करें आज की तो जाहिर से बात है जाहतर meter gauge tracks का conversion हो चुका है और आज जो भी बची-पुची meter gauge lines है उन पर trainों की speed 45 km per hour से maximum 50 km per hour पे ही restrict रहती है सोची meter gauge trains तो बहुत पुरानी है और आज हमारे पास नई टेकनीक है नए coaches है नए locomotives है इनके होने के बाद भी हमारी बहुत सारी trains की जो max permissible speed है वो 110 km पे ही restrict रहती है तो दोस्तों ये छोटा सा fact आपको कैसा लगा अगर आगे भी आप ऐसे ही radius के छोटे मोटे facts के बारे में जानना चाहते हैं तो comment box में जरूर से बताए और हाँ आप मुझे instagram पे जरूर से follow कर ले link आपको यहाँ देख रही होगी फिलाल साइंकिस वीडियो को देखने के लिए जै हिंद and God bless you all